हॉकी इंडिया ने आज अनुभवी स्ट्राइकर रानी को 16 सदस्यीय ओलंपिक के लिए भारतीय महिला हॉकी टीम का कप्तान नियुक्त किया। रानी न केवल अपने ऑन-फील्ड कारनामों के लिए बल्कि टीम में युवाओं को गाइड करने के लिए भी जानी जाती हैं। रानी की कप्तानी में भारतीय टीम ने पिछले चार सालों में बेहतरीन प्रदर्शन किया है, जिसमें 2017 में एशिया कप जीतना, एशियाई गेम्स 2018 में सिल्वर जीतना, एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी 2018 में सिल्वर और साथ ही 2019 में एफआईएच सीरीज फाइनल जीतना शामिल है। रानी की कप्तानी में पहली बार लंदन में एफआईएच वुमेन्स worldcup 2018 के क्वार्टर फाइनल में भी जगह बनाई। उनकी ही कप्तानी में भुवनेश्वर में एफआईएच ओलंपिक क्वालिफाई के लिए यूएसए को 6-5 से हराया। हॉकी इंडिया ने महिला टीम के दो उप कप्तानों के रूप में बेहद भरोसेमंद डिफेंडर दीप ग्रेस एक्का और अनुभवी गोलकीपर सविता दोनों को उपकप्तान बनाया। दोनों खिलाड़ी लगभग एक दशक से इंडियन कोर ग्रुप में हैं और लीडरशिप ग्रुप का हिस्सा रहे हैं। उन्होंने इंडिया की जीतों में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जिसके कारण एफआईएच वुमेन्स worldcup में एक मजबूत प्रदर्शन के बाद 2018 में इंडिया ने वर्ल्ड नंबर 9 की रैंकिंग हासिल की। लीडरशिप की भूमिकाओं के लिए नामित सभी तीन खिलाड़ियों को बधाई देते हुए भारतीय महिला टीम के मुख्य कोच शोड मारिन ने कहा, मैं रानी को ओलंपिक गेम्स Tokyo 2020 के लिए भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान बनाए जाने पर बधाई देता हूँ। मैं दीप ग्रेस एक्का और सविता को भी बधाई देता हूँ। टीम के उपकप्तान चुने जा रहे हैं। ये तीनों खिलाड़ी लंबे समय से लीडरशिप ग्रुप का हिस्सा रहे हैं और इस अतिरिक्त जिम्मेदारी के साथ अपनी क्षमताओं को साबित किया है और कोर ग्रुप में कई युवाओं को गाइड किया है। दो उपकप्तान होने से भविष्य के लिए कोर लीडरशिप ग्रुप भी मजबूत होगा। उनका अनुभव और भूमिका महत्वपूर्ण होगी क्योंकि हमारा लक्ष्य टोक्यो में अच्छे रिजल्ट हासिल करना है। टीम के लिए यह एक लंबा सफर रहा है और हम ओलंपिक में कड़ी चुनौती का सामना कर रहे हैं। टीम को मानसिक रूप से मजबूत होने की जरूरत है और मुझे विश्वास है कि ये तीनों खिलाड़ी सही दिशा में आगे बढ़ रहे हैं।